Congress नेता कोई भी बयान दे तो तुरंत पुलिस का नोटिस पहुंच जाता है, लेकिन bjp नेता बड़े बड़े खुलासे करने का दावा करते हैं, अपने पास सबूत होने की बात भी कहते हैं, लेकिन पुलिस अपनी आंखें बंद कर लेती है। यहां तक अगर जांच भी चल रही हो तो इतनी धीमी हो जाती है कि महीनों तक नोटिस ही नहीं लिया जाता। ऐसे में अब Congress महासचिव Jairam ramesh ने CBI को एक पत्र लिखा है, जिसमें केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से पूछताछ करने की मांग की गई है। तो आखिर क्या है मामला, रिपोर्ट में देखें। राहुल गांधी ने Bharat Jodo Yatra के दौरान कश्मीर में महिलाओं को लेकर बयान दिया था, जिसे लेकर 45 दिन बाद दिल्ली पुलिस ने उन्हें नोटिस भेज दिया। दिल्ली पुलिस के जवान राहुल गांधी के घर तक पहुंच गए और उन महिलाओं की पहचान बताने को कहा जिन्होंने राहुल गांधी से शिकायत की थी। Congress ने साफ कर दिया है कि वो दिल्ली पुलिस को कानूनी तरीके से जवाब देगी, लेकिन इसके साथ ही ये सवाल भी कर दिया है कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से कब सवाल होंगे। Congress महासचिव Jairam ramesh ने CBI निदेशक को एक पत्र लिखा है जिसमें Amit Shah से पूछताछ करने की मांग की गई है। अपने पत्र में Jairam ramesh ने लिखा कि मैं CBI को सूचित करना चाहता हूं कि 17 फरवरी 2023 को Amit Shah ने एक सभा में कहा था कि तत्कालीन मेघालय सरकार सबसे भ्रष्ट है। Amit Shah गृह मंत्री हैं, ऐसे में उनके पास इस संबंध में सूचना और तथ्य भी होंगे जिनके आधार पर उन्होंने ये बयान दिया। मैं राष्ट्रहित में आपसे आग्रह करता हूं कि Amit Shah को तलब किया जाए और उनसे सभी सूचना और तथ्य देने के लिए कहा जाए। जयराम ने अपने ट्वीट में उस पत्र के साथ मीडिया की कुछ कटिंग भी शेयर की है जिसमें Amit Shah की बातों का जिक्र किया गया है। Congress सांसद ने कहा कि मेघालय bjp ने कॉनराड संगमा के साथ पांच साल सरकार चलाई, चुनावों के समय उसी सरकार को भ्रष्ट बताते हुए अलग हो गए और चुनावों के बाद फिर मिलकर सरकार बना ली। जयराम ने कहा कि जम्मू कश्मीर मामले में जिस तरह से दिल्ली पुलिस राहुल गांधी से पूछताछ करने के लिए गई थी, उसी तरह से CBI भी केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से पूछताछ करे। db live ki report.